दोस्तों, 12 दिसंबर दिन मंगलवार को साल की सबसे बड़ी अमावस्या और आखिरी मार्कशीर्ष भौमवती अमावस्या पड़ रही है इस दिन भगवान शनिदेव महराज और भगवान हनुमान जी महराज के आशीरवाद से बना दिव्य और दुरलब महाशुब संयोग क बाल जर्ब योग, 12 राशियों में से 6 राशिया होंगी, करोड़ पती माला माल यूँ कहें कि अब भगवान शनिदेव महराज और भगवान हनुमान जी की क्रिपा से 12 राशियों में से 6 राशिवालों को 12 दिसंबर यानि की मार्ग शीर्ष भौमवती अमावस्या के दिन स अब भगवान शनीदेव महराज और भगवान हनुमान जी के आशीरवाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां जिससे अब इन शे राशिवालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों ये राशियां कौन-कौन सी है जो भगवान शनीदेव महराज और भगवान हनुमान जी की कृपा से 12 दिसंबर मार्ग शीर्श अमावस्या के दिन करोड़ पती बनने वाली है धन से माला माल बनने वाली है आज के इस वीडियो में हम आपको उन भाक्यशाली राशि दोस्तों वीडियो को शुरू करें सबसे पहले भगवान शनीदेव महराज और भगवान हनुमान जी महराज के सच्चे भक्त दवास्तु शास्त्र चैनल की इस वीडियो को एक लाइक अवस्य करें और कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जी महराज और जय शनीदेव अवश् इस दिन स्नान दान पूजा पाट तरपन आदी करना लाभकारी माना गया है। इस बार यानी 12 दिसंबर मंगलवार को मार्ग शीर्ष अमावस्या के दिन बहुत ही दुरलब संयोग बन रहा है। काल सर्फ योग बन रहा है। जिसमें की भगवान शनीदेव महराज और भगवान हनुमान जी की कृपा 12 राशियों में से 6 राशिवालों पर पढ़ चुकी है। आपको बता दें। वैसे तो ये मार्ग शीर्ष का महीना चल रहा है। परंतु इस दिन भगवान शनीदेव महराज की कृपा आपके ऊपर पढ़ चुकी है। मार्ग शीर्ष महीने में पढ़ने वाली अमावस्या तिथी बेहद ही खास मानी जाती है। इस माह की अमावस्या को ही दर्ष अमावस्या अत्वा मार्ग शीश अमावस्या कहा जाता है। अमावस्या को पितरों की चिति मान कर उनकी शान्ती एवं प्रसन्नता के निमित इस दिन पिंडदान श्राद दादी किये जाते हैं। वैदिक पंचांग की गणना के अनुसार इस बार दर्श अमावस्या 12 दिसंबर मंगलवार को सुबह 6 बच कर 24 मिनट से आरंब होगी और 13 दिसंबर को सुबह 5 बच कर 1 मिनट तक मान्य रहेगी ऐसे में 12 दिसंबर को ही अमावस्या मानाई जाएगी और इसी दिन पित्रशांत के उपाय किये जाएंगे इस बार अमावस्या पर त्वितिय योग तथा अनुराधा नक्षत्र का शुब संयोग बन रहा है मंगलवार होने से इस दिन पिंडदान के निमित उपयुक्त अवसर है साथ ही इस दिन मंगल ग्रह राहुकेतु के भी उपाय करने के लिए उत्त भगवान शिव के महामृत्युन जय मंत्र का अनुष्ठान करने से लाभ होता है इसके साथ ही आपको बता दें कि अमावस्या इस बार मंगलवार को पड़ रही है ऐसे में भगवान हनुमान जी की आराधना करने से मंगल ग्रह संबंधी दोश भी शान्थ होंगे दोस्तों चलिए अब बात करते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों की जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान शनिदेव महराज की कृपा होने वाली है उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशी आती है वो है मकर राश राश्य के लोगों को व्यापार और व्यवसाएं में वृध्य होगी, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी, जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं, उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की स संभावना बनी हुई है आप अपने सभी कार्य को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे भगवान शनी देव महराज की विशेश कृपा मकर राशिवालों आपके उपर बन रही है जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कश्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन ही खुशियां जिससे मकर राशिवालों आपका जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशियाती है मेश राशिष राशिवालों को बता दें कि भगवान शनी देव महराज की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अच्छा आने वाला है भगवान शनी देव महराज आपके उबर बेहत प्रसन्न है आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्ध्य होगी मेश राशिवालों जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी और आपको बता दें कि भगवान शनी देव महराज की कृपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दें जो भी आपके रुके कारे थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दें कि जो भी कारे आप शुरू करना चाहत उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी दोस्तों भगवान शनिदेव महराज के आशीरवात से मेश राशिवालों आपके आए के साधनों में वृद्धि होगी दोस्तों भगवान शनिदेव महराज के आशीरवात से आपको धनलाब प्राप्ति के अनेक अवसर प्राप होगी अचानक से धनलाब प्राप्ति की संभावना बन रही है साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी शनिदेव की विशेश कृपा मेश राशिवालों आपके ऊपर बन रही है समय अब आपके पूर्ण तह पक्ष में है समय का आप भरपूर लाग उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशे आती है वो है व्रिशब राशी व्रिशब राशी वालों को बता दे कि अब भगवान शनिदेव महराज के आश तिक स्थिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक होंगे दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा साथ ही साथ इस राशी के लोगों को अनेक प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है भगवान शनिदेव महराज जी की विशेश कृपा आपके उपर बनी हुई है जिसकी वजह से आपके धन संबंधित जो भी परेशानियां हैं ये सभी परेशानियां दूर होंगी और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफ पूर्वक पूरे होंगे आपको पता दें कि भगवान शनिदेव महराज की विशेश कृपा व्रिशब राशी वालों आपके उपर बन रही है आप दिन दुगनी रात चोगुनी तरक्की करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेगे आप अपनी सफलताओं के जंडे गा राशी दोस्तों कन्या राशी वालों को पता दें भगवान शनिदेव महराज की विशेश कृपा आपके उपर बनी हुई है कन्या राशी वालों आपको बता देना केवल आपको धनलाब होगा बलकि आपके व्यापार भी खोब व्रिद्य भी होगी इसके अलावा जो विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका यह सपना पूरा होने की योग बन रहे हैं भगवान शनीदेव महराज की विशेश कृपा कन्या राशिवालों आपके उपर बन रहा है साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफ में खुशनुमा माहौल रहेगा प्रेम संबंध मजबूत होंगे साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होगी भगवान महराज अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाब धन लाब और सफलता की प्राप्ति होने वाली है जिससे कन्या राशिवालों आपका जीवन बदल जाएगा दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशियादी है वो है सिंह राशिवालों को बता दें कि भगवा इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अफसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बतलाव होगा जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव महराज की कृपा आपके उपर बन रही है इसके साथ ही आपको काफी धन लाब भी होगा एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ व्यापार भी वृध्य होगी सिहराशवालों अब आपको चारों तरफ से लाब मिलने वाला है भगवान शनी देव महराज की कृपा आपके उपर बन रही है साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौ बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा जिससे घर परिवार में खुशियां ही देव महराज के आशीरवात से अब समय आपके लिए पूर्ण तह पक्ष में हैं दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो हैं धनुराशी धनुराशी वालों को बता दें कि भगवान शनीदेव महराज की कृपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिल मिलने के योगपन रहे हैं जी हां दोस्तों आपको बता दें आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है आपने जो मेहनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुशी का ठीकाना नहीं रहेगा आपको बता दें आपके रुके हुए कार्य भगवा भगवान शनीदेव महाराज की असीम क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदेव महाराज की क्रिपा से आपके धन संबंधित सभी जो परेशानी थी दूर हो जाएगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे धन में खूब वृद्ध्य होगी और अनेक प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें कि भगवान शनीदेव महराज की कृपा आपके उपर विशेश रूप से बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन नद्दी के साथ साथ वेतन वृध्धि के भी योग है। आपको बता दे भगवान शनिदेव महराज की कृपासे धनु राशिवालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अबंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है। अब अपार खुशियां ही खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है कुम्भ राशि कुम्भ राशि वालों को बता दें कि भगवान शनिदेव महराज की कृपासे ही आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है। जी हाँ दोस्तों भगवान शनिदेव महाराज आपके उपर बेहत प्रसन्न है आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुश खबरी मिलने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा दोस्तों आपको बता दें कुम्ब राशेवालों आपने जो भी महनत की है उस महनत का अब आपको फल प्राप्थ होने वाला है साथ ही साथ जो भी आपके रुके हुए कारे थे वे कारे आपके सफलता पूर्वक पूर्ण होंगे और साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ मिलेगा और उनका व्यापार दिन दो गुना रात चौगुना तरक्की करेगा उनको हर तरफ से अ उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृद्धि के योग हैं साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी भी मिलेगी साथ ही साथ आपको बता दे यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वह पैसा भी आपको जल्द ही वापस मिलने के योग हैं स आधी साथ आपके व्याबार में जो भी रुकावटें आ रही है वे रुकावटें खत्म होंगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होंगी कुम्ब राशिवालों आप आपके जीवन में खुशी का एहसास करेंगे। भगवान शनिदेव महाराज की विशेश कृपा आपके उपर गुम्ब राशिवालों बन रही है। समय आपके लिए पूर्टा पक्ष में हैं इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों इस लिस्ट की अगली राशि जानने से पहले अगर आपने अभी तक दवास्तुशास्त्र चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब अवस्यकर जिससे की ऐसी ही घ्यानवर्धक विडियो आपको समय पर मिलती रहे। इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है मिथुन राशी मिथुन राशी वालों को बता दें। भगवान शनीदेव महराज की विशेश क्रिपा आपके उपर बन रही है। आपकी आने वाले समय में अब आय और नौकरी में पदोन्नती मिलेगी। व्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक स्थिती मस्बूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कारे पूरे होंगे और परिवार में शांतिव आनंद का वातावरन रहेगा। आपको कोई बड़ी खुश खबरी मिल सकती है। भगवान शनिदेव महराज की कृपा से आपके सभी कारे सफल होंगे। व्यावसाय में अचानक लाब होगा जिससे धन लाब प्राप्ति की आपके लिए अनेकों योग बन रहे हैं। का सुख मिथुन राशिवालों अब आपको मिलने वाला है जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। कहना गलत नहीं होगा। मिथुन राशिवालों भगवान शनीदेव महराज के आशीरवात से अब समय आपके लिए पूर्ण तह पक्ष में रहने वाला है। समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को आपने हाथ से न जाने दें। इन राशिवालों के जीवन में होगी। अब खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जैशनीदेव महराज अवश्य लिखें।